हाय गाइस, हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, खुशामदीद and very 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 good afternoon to all of you. Welcome to Defence Adda247. दोस्तों माई सेल्फ नीरज और स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। कैसे हैं आप लोग, जल्दी से बता दीजिए और फिर शुरू कर रहे हैं सेशन को। एक बार आ चुके हैं अगर आप तो अपना नाम के साथ में एक बार मैसेज ज़रूर से करें ताकि मुझे भी समझ आ जाए कि हाँ जी कितने लोग आ चुके हैं और कितने लोग नहीं। तो इसी के साथ ही आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रखते हैं और क्वेश्चंस के लेवल अब थोड़ा-थोड़ा धीरे-धीरे हर दिन इंक्रीज ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो आप first question on your screen देखते हैं और एक बार फटाफट से अपने किसी भी टेलीग्राम ग्रुप में, किसी भी इंस्टाग्राम ग्रुप में आप डेफिनेटली मैसेज कर दीजिएगा कि हाँ जी अब क्लास स्टार्ट हो चुकी है और आ जाइए। Now our first question on your screen, क्या यहाँ पर कहा जा रहा है कि bile ilk in is collected in, तो पित्त यानी कि बाइल जूस जो है, सोनाली वर्मा तो प्रेजेंट है, सोनाली वर्मा के अलावा और जो कौन से काफ़ी सारे लोग हैं जो कि आज अभी प्रेजेंट नहीं हुए हैं, तो एक बार वो भी आ जाएं। तो बाइल इज कलेक्टेड इन, तो बाइल कहाँ पर कलेक्ट किया जाता है ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो बाइल कहाँ पर कलेक्ट किया जाता है, बस यही आपसे पूछा जा रहा है। तो आंसर करेंगे, देखो कलेक्ट की बात कर रहे हैं, एकत्रित की बात कर रहे हैं, है ना। तो कहाँ पर एकत्रित हो रहा है बाइल जूस, लीवर में हो रहा है या फिर आप लोगों का, हाँ जी मिस्टर, अ, जॉन, मिस्टर दीप, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने कहा कि बाइल जो है वो कहाँ पर कलेक्ट हो रहा है, तो लीवर में हो रहा है, ब्लैडर में हो रहा है, डुओडेनम में हो रहा है, कैनल में हो रहा है। तो बेसिकली कलेक्ट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर नहीं होगा, स्प्लीन में नहीं होगा। कलेक्टिंग तो ब्लैडर में की जा रही है ना, स्टोर तो ब्लैडर में हो रहा है, है ना। और मैंने तो ये पहले भी बताया था कि बाइल की अगर आप कहानी की बात करते हैं तो बाइल बेसिकली फॉर्मेशन लीवर में हो रहा है, कलेक्ट स्टोरेज जो है ब्लैडर में हो रहा है, और इसके अलावा अगर बात करते हैं तो फंक्शन जो है वो आपके डुओडेनम में कर रहा है, है ना। तो ये आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। सोनाली ने बिल्कुल सही आंसर किया है। और ग्रीन हर्ट में भी it's your first class, very good afternoon. तो ये आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। लीवर के बारे में अगर आपको कुछ बहुत अच्छे से ध्यान रखना है तो वो भी मैं आपको एक बार जो है बता देती हूँ, बट इसका आंसर जो है वो ब्लैडर होगा। लीवर की अगर बात करते हैं तो इस तरीके का आपका लीवर दिखाई देता है जो आपके स्टमक के, अ, जो है लेफ्ट हैंड साइड में, अ, राइट हैंड साइड में है, और यहाँ पर आपको छोटा सा ब्लैडर भी दिखाई दे रहा होगा। और ये जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है ये आपका पेंक्रियाज है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो फर्स्ट पार्ट है दैट इज योर ड्यूओडेनम। तो क्या होता है ना कि लीवर से यहाँ से भी आपका जो है वो बाइल जूस आ रहा है, आ, मतलब, आ, लीवर ने भी अपना सारा बाइल जूस जो है वो यहाँ पर भेज दिया, पेंक्रियाज ने भी अपने जूस यहाँ पर भेज देते हैं, और इसके कारण ये जो है वो बहुत अच्छे से आपका डुओडेनम के अंदर डाइजेशन हो जाता है। दैट इज द थिंग, है ना। तो गॉल ब्लैडर यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है। और ये इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट लिखा भी है कि bile emulsified liquid it is made by the liver and later stored in a gall bladder and release in a duodenum.
Bile is composed of bile salt, cholesterol and the bile pigment. तो ये सारी चीज़ें भी हमको यहाँ पर ध्यान रखनी है। Now another question on your screen, देखते हैं कि क्या यहाँ पर पूछा जा रहा है कि फाइलोटैक्सी का सही अर्थ क्या होता है। What is the meaning by the phyllotaxy, है ना, किसे कहते हैं फाइलोटैक्सी। जब हम फाइलोटैक्सी की बात कर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि पत्तियों की संरचना के अनुसार पौधों का वर्गीकरण, classification of plant as per the leaf, uh, structure, या फिर हम बात करेंगे कि the manner of arrangement of leaves in stem of branch and the manner the leaves fall from the branch and anatomy of leaf. तो भाई यहाँ पर हम अगर करें कि पत्तियों की रचना के आधार पे, पत्तियों के गिरने के आधार को हम जो है फाइलोटैक्सी नहीं कहते हैं, तने या फिर किसी ब्रांच पर पत्तियाँ किस तरह से लगी हुई हैं, है ना, इसको हम फाइलोटैक्सी कहते हैं। आपने डिफरेंट डिफरेंट टाइप की पत्तियाँ जो हैं वो डेफिनेटली देखी होंगी। हमारे पास डायग्राम भी है। तो पहले तो हमने कहा कि फाइलोटैक्सी का मतलब है कि पत्तियाँ किस तरीके से लगी हुई हैं, ठीक है। अरेंजमेंट ऑफ लीव्स, यानी कि देखो कुछ पत्तियों को अगर तुम देखोगे तो कुछ पत्तियाँ जो है वो एक दूसरे के पैरेलल लगी होती हैं, कुछ जो है वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं लगी होती हैं, कुछ पत्तियाँ जो होती हैं वो एक जगह से निकलती हैं और इस तरीके से लगी होती हैं। तो इसका पैटर्न को हम लोग जो है वो फाइलोटैक्सी के नाम से जानते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको जो है क्लासिफिकेशन जो है वो लीव्स का प्रॉपरली जो है वो दिखाई दे रहा होगा। हमने कहा टाइप ऑफ फाइलोटैक्सी की अगर हम बात करते हैं तो हम कहेंगे कि अपोजिट भी होता है, हम लोग कहेंगे अल्टरनेट भी होता है, हम कहेंगे वोलर भी होता है, ठीक है। तो फाइलोटैक्सी जो है वो अरेंजमेंट ऑफ लीव्स है, पहली चीज़ तो ये हमको ध्यान रखना है। अगर हम अल्टरनेट की बात करते हैं, जैसे कि सनफ्लावर में होता है, मैंगो में होता है, चाइना रोज़ यानी कि गुड़हल में होता है, मस्टर्ड में होता है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे अपोजिट, तो अपोजिट की बात करते हैं तो वो भी आप लोगों के जैसे कि गुआवा में होगा, जामुन में होगा, है ना, और जो है ओसिमम में होगा, तो ये सारी चीज़ें हो जाएँगी। वोलर के अंदर नेट्रियम हो जाएगा या फिर एल्स्टोनिया हो जाएगा, तो इन सारे प्लांट्स के अंदर इस तरह से आपका वोलर होता है। तो अरेंजमेंट ऑफ लीव्स जो है उनको हम लोग यहाँ पर फाइलोटैक्सी के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और आपको आंसर करना है। देखिए क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। लेकिन guys it's my humble request to all of you कि आप लोग जो है उस सेशन को एक बार शेयर ज़रूर से करेंगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलो भाई अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो आप लोगों से क्या यहाँ पर पूछा जा रहा है। और गाइस सेशन को शेयर करना है, दैट इज़ इंपॉर्टेंट. अगर आप नए हैं चैनल पर तो आप डेफिनेटली चैनल को जो है सब्सक्राइब ज़रूर से करेंगे। ये जो लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं ना चैनल को, ये बहुत गलत बात है। तो जितने भी एस्पिरेंट्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली करेंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से जो है वो यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है। वेरी गुड आकाश यानी सोनाली। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहा जा रहा है कि which among the following is not among the micronutrient required for plants. तो वो कौन से पौधे या है, वो कौन सा पोषक तत्व है जो कि आवश्यक माइक्रोन्यूट्रिएंट के रूप में नहीं आता है। मैक्रो नहीं पूछा है, हाँ?
माइक्रो पूछा है तो मॉलिब्डेनम होगा या फिर आप लोगों का जो है वो बेसिकली क्या रहेगा, मैग्नीशियम रहेगा, मैग्नीज रहेगा, जिंक रहेगा। What will be the very very right answer guys? फटाफट से सेशन को शेयर करेंगे। हाँ जी मिस्टर दीप, डेफिनेटली पीवाईक्यूज हैं, ऑल आर पीवाईक्यूज। आप किसी भी डिफेंस एग्जाम में या फिर किसी भी पुराने एग्जाम को जब उठाएंगे तो आपको पता लगेगा ये सारे के सारे जो है वही हैं। बात कर रहे हैं मैग्नीशियम की, मैग्नीशियम माइक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है, लेकिन कौन-कौन से हम बात करेंगे यहाँ पे तो इसको भी देख लीजिए। जैसे कि हमने कहा कि भाई कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ऐसे हैं जो हमें हवा और पानी से मिल जाते हैं। फिर बात करते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट की, तो मैक्रो न्यूट्रिएंट के अंदर आपके पास में एक तो नाइट्रोजन आता है, एक फॉस्फोरस आता है और एक आप लोगों का जो है वो क्या आता है, पोटेशियम आता है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। सेकेंडरी जो है वो आप लोगों के जब हम न्यूट्रिएंट्स की बात करते हैं तो मैग्नीशियम आपके सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स के अंदर आ जाता है, जिसमें सल्फर, कैल्शियम और मैग्नीशियम आता है। लेकिन जब हम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की बात करते हैं तो उसमें बोरोन आएगा, कोबाल्ट आएगा, कॉपर आएगा, आयरन आएगा, इसके अलावा मैग्नीज आएगा, मॉलिब्डेनम होगा और जिंक होगा। तो they all are the micro nutrient, जबकि ये आपका सेकेंडरी न्यूट्रिएंट की लिस्ट के अंदर आ जाता है। ऑल सबको सही लग रहा है, सबको समझ आ रहा है, है ना, सबको सब चीज़ें समझ में आ रही है, हाँ या ना? एक बार फटाफट से मैसेज कर दीजिए। तो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे कि भाई जो मैग्नीशियम है वो बेसिकली सेकेंडरी न्यूट्रिएंट के रूप में आ रहा है, जो मेन है वो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम है, वो बेसिकली आप लोगों के मैक्रो न्यूट्रिएंट के लिस्ट के अंदर आते हैं। और जिन चीज़ों को जिन लोगों को समझ में आ गया वो एक बार थम्सअप भी कर देंगे। Now next question on your screen, क्या यहाँ पर पूछा जा रहा है? अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि भाई which reference to the radioactivity which amount among the following is called the isometric transition. भाई आइसोमेट्रिक संक्रमण जो है ये या आइसोमेट्रिक ट्रांजिशन, ऐसा नहीं है कि मैंने पहले नहीं पढ़ाया हुआ है, ये मैंने डेफिनेटली पढ़ाया है। आप चैनल पे नए हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली करेंगे। सबसे पहले काम आपने यही करना है, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, सेशन को लाइक करना है, है ना, और शेयर तो डेफिनेटली करना है। आप में से जितने एस्पिरेंट्स हैं उनको अगर किसी भी टाइप का डाउट है, किसी भी टाइप की कोई प्रॉब्लम है, है ना, या फिर किसी भी टाइप का कोई इफ बट है, एग्जाम से रिलेटेड, एग्जाम, एग्जाम पैटर्न से रिलेटेड, एग्जाम की नॉलेज लेनी है, कोई गाइडेंस चाहिए, डिफेंस एग्जाम में कैसे जाना है, एनडीए में कैसे जाना है, CAPF, AFCAT में क्या है, इन सब चीज़ों की अगर आपको नॉलेज लेनी है, आपको स्क्रीन पर एक नंबर दिखाई दे रहा होगा, that is nine zero three four six double one eight seven two. ये नंबर जो आपको स्क्रीन पर चलता हुआ दिखाई दे रहा है, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं फॉर योर क्वेरी। आपका कोई भी प्रॉब्लम हो आप वहाँ पर कॉल करके सॉल्यूशन ले सकते हैं। पूरी ऑथेंटिक टीम वहाँ पर बैठी है जो आप लोगों को इन सब चीज़ों के बारे में कंसल्टेंसी पूरी तरीके से जानकारी देती है। आफ्टर एग्जाम्स, आफ्टर स्कूलिंग हमारे पास काफ़ी सारे, हमें पता ही नहीं होते हैं कि करियर ऑप्शंस भी होते हैं। आप अपने भाई के लिए, अपनी छोटी बहन के लिए।
अपने रिलेटिव के लिए कोई भी करियर काउंसलिंग चाहते हैं, आप इस नंबर पे कॉल करेंगे। और अगर डिफेंस एग्जाम के बारे में आप जानना चाहते हैं किसी भी टाइप के, तो आप डेफिनेटली इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। ये फ्री है, बिल्कुल फ्री, बट सेशन को शेयर ज़रूर से करना है। तो हमने कहा कि भाई जब आप आइसोमेरिक संक्रमण या फिर आप बात करते हैं आइसोमेरिक ट्रांजिशन की, हमेशा ध्यान रखना कि आइसोमेरिक ट्रांजिशन के केस में हमेशा गामा इमिजन जो होता है, है ना, तो गामा इमिजन जो है वो आपका आइसोमेरिक ट्रांसफर जो है वो कहलाता है। That's why we can say then B will be the very right answer. B यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर रहेगा। इसमें आई डोंट थिंक सो कि कोई इशू, कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई परेशानी होनी चाहिए आपको। Another question on your screen, देखिए क्या पूछा जा रहा है कि भारत के अंदर शोधन के लिए डबल सल्फिटेशन सबसे अधिक उपयोग में किया जाने वाली विधि है। The double sulphitation is the most commonly used to method in India. तो ये डबल सल्फी सल्फिटेशन जो है वो हम कच्चे ऑयल यानी कि कच्चे ऑयल के लिए करते हैं, हम लोग जो है कुकिंग ऑयल्स के लिए करते हैं, हम शुगर बनाने के लिए करते हैं, या फिर हम कोल के लिए करते हैं। बट गाइज टिक कर बैठोगे तो नए प्रश्न जो डेली डेली हम लोग हाई कर रहे हैं चीज़ों को, हमारे क्वेश्चंस के लेवल को, तो आपको चीज़ें डेली पढ़ोगे तो समझ में आएंगे। It's all about your choice. आपको थोड़ा सा इन चीज़ों के लिए ध्यान रखना है, इस नंबर पे कॉल करना है और अपनी किसी भी प्रॉब्लम के बारे में अगर आप देख रहे हैं तो वो प्रॉब्लम का समाधान भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। तो डबल सल्फिटेशन जो मेथड होता है वो बेसिकली हम लोग ना किसके लिए यूज़ कर रहे होते हैं, डबल सल्फेट सल्फिटेशन जो मेथड होता है हम लोग एक्चुअली में यूज़ कर रहे होते हैं शुगर की प्योरिफिकेशन के लिए। ये आपको थोड़ा सा अधिक ध्यान यहाँ पर रखना पड़ेगा, है ना। और ये बहुत ही, मैं कहूँगी कि बहुत ही सस्ती जो है वो क्या होती है प्रोसेस ये होती है, है ना। रिफाइनिंग के लिए चीपेस्ट प्रोसेस है आप लोगों की शुगर के आ, मैं कहूँगी प्योरिफिकेशन या शुगर रिफाइनिंग के लिए। तो डबल सल्फिटेशन जो है वो शुगर रिफाइनिंग की प्रोसेस है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना, कुछ लोगों का बहुत सारा गलत भी हो चुका है। विद्यावती, ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से जो है वो क्या यहाँ पर पूछा जा रहा है। बहुत प्यारा सा प्रश्न है, है ना, अच्छे से पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आप आंसर कर सकते हैं कि the apparent the apparent weight of the body become zero in which of the following case of the elevator. जब आप लिफ्ट के अंदर जाते हैं तो वो कौन सा केस है जिसके अंदर आपको अपना वेट जो है वो बिल्कुल ज़ीरो मिलता है? बताए कौन सा मिलता है? जब आप लोग जो है डायरेक्ट फ्री फॉल गिरते हैं, जब आप फ्री फॉल गिरते हैं तब आपको आपका वेट फ्री फ्री मिलता है, या फिर आप तेज़ी से लिफ्ट की ओर जा रहे हैं तब आपको मिलता है, या फिर आप आराम की स्थिति में हैं तब आपको मिलता है, या फिर आप लिफ्ट में ऊपर की ओर जा रहे हैं तो आपको मिलता है। तो अब आपको बताना है कि यहाँ पर जो है वो बेसिकली कौन सा केस जो है वो आएगा। देखो आपका जो ग्रेविटी होता है जिसे आप गुरुत्वाकर्षण कह रहे हो वो बेसिकली आपका 9.8 होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, वो तो नॉर्मल केस में होता है। लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये अलग-अलग होता है। अगर आप नीचे जा रहे हो ना, बंधे हुई है लिफ्ट और नीचे जा रहे हो तो आपको कम फील होगा, अगर आप ऊपर की ओर जा रहे हो तो आपको ये बढ़ा हुआ फील होगा। और जब आप फ्री फॉल गिर रहे होते हो ना तो फ्री फॉल गिरते टाइम आप लोगों को आपका वेट जो है वो ज़ीरो जो है वो देखने को मिलता है। तो कोई पिंड जो है वो बेसिकली क्या हो जाएगा, वेटलेस पूछा है क्या, ज़ीरो पूछा है, शून्य, है ना, लिखा तो है यहाँ पर कि apparent weight of the body become zero. Zero कहाँ मिलेगा? वेटलेस पूछा है, आराम की स्थिति में तो नहीं मिलेगा, ऊपर की ओर जा रहे हो तो भी नहीं मिलेगा आपको। बेसिकली जब आप क्या कर रहे हो कि आप लोग फ्री फॉल गिर रहे हो, लिफ्ट की रस्सी तोड़ दी, अब लिफ्ट की रस्सी तोड़ दी तो तुम फ्री फॉल गिरोगे ना, और यही वो फ्री फॉल का केस है जिसके अंदर तुम लोग जो है वो बेसिकली कैसा फील करते हो, स्वयं को गिर मतलब फ्री फॉल फील फील करते हो। गॉट इट? तो हमने क्या बोला, the apparent weight of the body become zero and the elevator during the free fall of a body under gravity, it can be said that is the body become the weightless at the force of reaction between the person on the plane. Got it? तो ये दोनों हमेशा ध्यान रखना है। तो आपका जो जी है ना वो हर जगह पर अलग-अलग आपको देखने को मिलता है। अब हर जगह पर अलग-अलग कैसे देखने को मिलता है इसके बारे में भी आप लोग देख लीजिए। हर जगह पर अलग-अलग का मतलब ये हो गया, आप पोलर पर एरिया पे जाएंगे, ध्रुवों पे जाएंगे, आपको मैक्सिमम फील होगा। अगर आप जो है है ना, अगर आप जो है वो आ, किस किस तरफ जाओगे, पोलर एरिया हो गया, अगर आपका इक्वेटर पे जाओगे आपको मिनिमम शो होगा। और जो जी होता है ना उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपका वेट। अगर वेट इंक्रीज और डिक्रीज हो सकता है लेकिन मास कभी भी इंक्रीज और डिक्रीज नहीं होता। जैसे कि अगर आप मून पे जाते हैं तो आपका वन बाय सिक्स हो जाता है आपका मास है ना, वेट, लेकिन जो मास है वो एज इट इज़ रहेगा। यानी कि अगर आप साठ किलो के हैं तो अगर आपका मास मून पर पूछे तो टेन के जी रह जाएगा, और अगर आपका मास जो है, अगर आपका वेट पूछे मून पर तो टेन के जी रह जाएगा, वन बाय सिक्स कर लेंगे। और अगर आप लोगों का मास पूछें तो सिक्सटी के जी ही रहेगा। आपको समझ में आ गई तो आप यस या फिर थम्स अप कर सकते हैं, नहीं आया तो मुझे बता दीजिएगा, मैं डेफिनेटली कर दूँ, आपको रिपीट कर दूंगी। बट चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, सेशन को लाइक ज़रूर करना है, और हर दिन ये सेशन होता है शाम दोपहर तीन बजे, इसको डेफिनेटली आपको पढ़ना है। इसके अलावा आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, आपको किसी भी टाइप का कोई भी क्वेरी है आप इस नंबर पे कॉल करके, चाहे एग्ज़ाम रिलेटेड हो, चाहे बैच रिलेटेड हो, एग्ज़ाम टाइम हो, है ना, टाइम टेबल हो, एग्ज़ाम स्ट्रेटजी हो, कोई भी डाउट हो आप इस नंबर पे डेफिनेटली कॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो कंजर्वेटिव फोर्स है, और कंजर्वेटिव फोर्स जो है वो ना ही तो आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा, ना ही मैग्नेटिक होगा, ना ही जो है इलेक्ट्रिक स्प्रिंग होगा। आपका फ्रिक्शनल फोर्स जो होता है वो बेसिकली आपसे पूछा है कि कौन सा नहीं है, है ना, तो कौन सा नहीं है कंजर्वेटिव, आपका फ्रिक्शन नहीं है। कंजर्वेटिव फोर्स जो होता है is a force with the property that the work done the moving a particle between two point of independence, uh, independent to the take path, यानी कि एक ऐसा बल जो दो बिंदुओं के बीच में ले जाने में कार्य में लगाया गया हो। तो भाई स्टैटिक फोर्स जो है वो होते हैं ना, तो स्टैटिक फोर्स जो है वो आपके दो बिंदुओं पर चुंबकीय बल, ये सब जो है वो आप लोगों के क्या है, जो है कंजर्वेटिव फोर्स की लिस्ट में नहीं आ रहे हैं, ठीक है ना। तो फ्रिक्शनल फोर्स जो है वो यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। मास डेफिनेटली चेंज नहीं होता, वेट चेंज होता है, आप ये समझो मिस्टर दीप, मास जो है वो कभी चेंज नहीं होता, चेंज जो होता है वो वेट चेंज होता है। क्या चेंज होता है? वेट चेंज होता है। तो इस चीज़ को भी आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है, ओजोन के बारे में पूछा है कि ओजोन, ओजोन जिसे आप ओ थ्री कहते हैं, ये वही गैस है जो कि आपकी एयर पॉल्यूशन भी कर रही है और, और भी काफ़ी सारे इफेक्ट दिखा रही है। लेकिन ओजोन के बारे में कौन सा सही बात बोली है कि क्या ओजोन रेड कलर की होती है, क्या ओजोन ऑर्डरलेस होती है, क्या ओजोन के कंसंट्रेशन जो है वो थोड़ी बहुत कंसंट्रेशन भी बहुत हार्मफुल होती है, है ना, मतलब हार्मफुल नहीं होती है, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो ये आप लोगों से यहाँ पे पूछा है। बताओ देखिए फटाफट से कि which of the following the correct about the ozone. तो ओजोन के बारे में क्या चीज़ यहाँ पर सही दे रखी है, क्या आप लोग ऑल ऑफ दीज करना पसंद करेंगे? ओजोन वही गैस है ना जो कि आप बेसिकली आप लोगों की ओजोन लेयर जो है वो आपका, अ, अल्ट्रा वायलेट रेज से आपको प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करवा रही है, लेकिन ओजोन गैस जो है वो उसकी थोड़ी सी मात्रा, थोड़ी ज़्यादा मात्रा आपकी बॉडी में अगर आती है तो ये आपकी बॉडी में हार्मफुल इफेक्ट भी देती है। पर हाँ, ओजोन के बारे में ये कह देना बिल्कुल जो है वो बिल्कुल यहाँ पर क्या लिखा है कि भाई कौन सा सही है कि यह जो है वो थोड़ी मात्रा में भी जो है वो बेसिक थोड़ी मात्रा इसकी हानि नहीं करती है। बाकी ओजोन का जो कलर है वो ब्लू कलर होता है, है ना। अ, हम यहाँ पर कहेंगे वॉयलेट, अ, येलो, अ, ब्लैकिश कलर का जो है वो ओजोन का कलर होता है। और ये अगर इसका कंसंट्रेशन थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है आपकी बॉडी के अंदर तो ये आप लोगों के लिए हार्मफुल होती है, है ना। ये आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। और इसकी एक स्पेशल जो है वो, अ, ऑर्डर होता है, इसका एक स्पेशल जो है वो बेसिकली, अ, गंध भी होती है, जिस किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, ओजोन की बात कर रहे हैं। और इसकी ज़्यादा कंसंट्रेशन हार्मफुल होती है, ना कि कम। तो कम तो हार्मफुल नहीं है, लेकिन अगर ये ज़्यादा हो जाएगी तो ये डेफिनेटली हार्मफुल हो जाएगी, ठीक है। तो आपका यहाँ पर सी जो है वो बेसिकली करेक्ट आंसर रहेगा कि इसकी थोड़ी सी मात्रा जो है वो हार्मफुल नहीं होती है, ठीक है ना। हाँ जी, चलिए ठीक है सोनाली और बाकी सारे लोग। बट गाइस सेशन को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने सेशन को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप डेफिनेटली चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करेंगे। जो लोग नए हैं वो आप भी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़, अगर आप नए हैं, आपको डिफेंस एग्जाम, एनडीए एग्जाम, AFCAT के बारे में, सी ए पी, CDS के बारे में, CAPF के बारे में, है ना, किसी भी एग्जाम डिफेंस के बारे में अगर आपको नॉलेज चाहिए, आप इस नंबर पर फ्री कॉल कर सकते हैं। आपको स्क्रीन पर एक नंबर चलता हुआ दिखाई दे रहा होगा, दैट इज़ 9034611872। इस नंबर पर आप कॉल करेंगे, फ्री है बिल्कुल। आप अपनी कोई भी करियर काउंसलिंग, एग्जाम डिटेल्स, कोई एग्जाम के बारे में नॉलेज लेनी है, बैच के बारे में नॉलेज लेनी है, टाइम टेबल पढ़ना है, स्टडी पर प्रिपरेशन, वो सब आप लोग जो है वो यहाँ पर इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। Which of the following is not correct about the sodium chloride? Sodium chloride के बारे में कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो it is the covalent compound. क्या ये कोवैलेंट कंपाउंड है? तो आ, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देती हूँ कि जो सोडियम क्लोराइड है वो बेसिकली आयनिक कंपाउंड है। हमने बोला NaCl, NaCl जो होता है वो आयन बनाता है, तो Na और Cl के अंदर अगर मैं बात करती हूँ तो Na भी आयनिक है और क्लोरीन भी आयनिक है, तो हमने बोला कि ये आपका आयनिक कंपाउंड जो है वो डेफिनेटली यहाँ पर बनाएगा। तो पहली चीज़ तो आपको यही यहाँ पर ध्यान रखनी है कि ये आयनिक कंपाउंड है, ये सहसंयोजक तो नहीं है। अगर किसी को नहीं पता है कि आयनिक क्या होता है तो बेसिकली सहसंयोजक में क्या होता है, शेयरिंग होती है। सहसंयोजक में क्या होता है, शेयरिंग होती है, और ये शेयरिंग तो नहीं कर रहा है। Na ने सोडियम क्लोरीन को दिया है और क्लोरीन ने सोडियम को दिया है, इस तरीके से ये जो है वो अपना काम करते हैं। फिर कहा जा रहा है कि सोडियम, इसे सामान्य नमक के नाम से भी जाना जाता है, इसे बिल्कुल सामान्य नमक के नाम से जाना जाता है। तो जो गलत बात है वो यही मुझे दिख रही है। बर्फ़ के दौरान बर्फ़ को हटाने में भी हम इसका यूज़ करते हैं और बेसिकली खाद्य परिरक्षक के रूप में भी हम लोग इसका यूज़ करते हैं। सो वी कैन से कि N A C L है, हैज़ अ आयनिक बॉन्ड, ठीक है, नॉट अ कोवैलेंट बॉन्ड, क्योंकि कोवैलेंट बॉन्ड हमेशा शेयरिंग करता है जबकि NaCl हमेशा आयनिक बॉन्ड रखता है। बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी इसके बारे में डेफिनेटली सही दे रखी है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों से जो है वो क्या पूछा जा रहा है कि which of the following give the power of a lens. तो लेंस किस शक्ति जो है वो देता है, लेंस, लेंस की शक्ति देता है। तो मतलब क्या है यहाँ पे, लेंस की शक्ति यानी कि पावर ऑफ लेंस की बात करते हैं तो वो फोकल लेंथ की इक्वल होती है, फोकल लेंथ की इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, फोकल लेंथ की हाफ होती है और फोकल लेंथ की डबल होती है। ये आपसे पूछिए तो पावर ऑफ लेंस जो है वो फोकल लेंथ का क्या रहता है, डबल होता है, हाफ होता है, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, या फिर जो है वो क्या है आप लोगों का डबल, क्या मतलब डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है, बताओ देखें। तो पावर ऑफ लेंस और फोकल लेंथ के बीच का अंदर जो, जो, अ, अ, जो रिलेशन है वो बेसिकली क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है। Which of the following give the power of lens, तो कौन जो है वो लेंस की शक्ति देता है ये आपको बताना है। चलो चलो बताओ फटाफट से। और, अ, यहाँ पर जितने भी लोग हैं, अगेन आई रिपीट कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली करना। आप लोग जो है वो चैनल को डेली कितनी बजे ये क्लास होती है, डेली तीन बजे ये क्लास होती है, आपको डेली ये सेशन लेना है, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल जो है ये सेशन जो है वो साबित होगा। और एग्जाम ओरिएंटेड पूरे क्वेश्चन है, पूरे पी वाई क्यूज़ हैं, तो आप लोग इस सीरीज़ को डेफिनेटली मिस मत करो, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगी। क्या यहाँ पर कहा जा रहा है, हम लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि ये इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, क्योंकि सोनाली ने यहाँ पर मेंशन आउट भी किया है कि one upon F equals to कितना होता है, पी होता है। तो भाई ये एक दूसरे के क्या हो गए, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गए, यानी कि हम कहेंगे कि ये एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। अगर पावर बढ़ रही है तो फोकल लेंथ कम होगी और फोकल लेंथ बढ़ रही है तो पावर कम होगी, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को इसके बारे में ध्यान रखनी है।
Got it, very good, very good, absolutely right. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से जो है वो क्या यहाँ पर पूछा जा रहा है, बड़ा प्यारा सा प्रश्न है, देखते हैं कि क्या यहाँ पर पूछा जा रहा है कि what is the changes, what is the change in the rate of constant for a chemical reaction when temperature raised by ten degree Celsius. किसी रासायनिक प्रक्रिया के तापमान को दस डिग्री बढ़ाने पर उसका जो आ, जो जो व्हाट वी कैन से उसका दर स्थिरांक जो है वो क्या परिवर्तित होता है। तो आपने कहा कि टेम्परेचर को आपने टेन डिग्री बढ़ाया, ठीक है ना। देखो CDS स्पेसिफिकली आप कहेंगे तो वो इजी ही, मैं मैं तो पर्सनली CDS कंपैरेटिवली इजी काउंट करती हूँ, है ना। वैसे मतलब मॉडरेट कहना, हाँ मैं यहाँ पर कहूँगी कि तुम्हारे लिए मॉडरेट कहना बेटर होगा, ठीक है। इतना पर मैं ये कहती हूँ कि आप अगर ये सोच रहे हो कि CDS एक टफेस्ट एग्जाम की आप लिस्ट में रख रहे हो तो आप गलत हो, आप डेफिनेटली गलत हो। आप पुराने पेपर उठाकर जब पढ़ोगे ना, देन यू रियलाइज गाइस कि अगर आप थोड़ी तरीके से मेहनत कर लो, है ना, कंटिन्यूसली अगर आप मेहनत करते हैं, आप यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि अगर आप कंटिन्यूसली रखते हैं तो आप डेफिनेटली चीज़ों को जो है वो देख सकते हैं। तो हमने कहा कि भाई दर स्थिरांक जो होता है, यानी कि हम बात कर रहे हैं रेट कॉन्स्टेंट की, अगर आपने टेम्परेचर टेन डिग्री जो है वो इंक्रीज किया है तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि वो डेफिनेटली कितना हो जाएगा, डबल हो जाएगा। तो तापमान अगर दस डिग्री बढ़ा रहे हैं तो यह जो है वो बेसिकली क्या हो जाता है, दुगना हो जाता है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के टू एन होते हैं, ठीक है। तो हमने कहा कि बी यानी कि विद्यावती ने यहाँ पे सही आंसर किया है, बी यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर होगा। और कभी भी इसकी रिएक्शन भी जो है वो कंपैरेटिवली तेज हो जाती है। किस अणु में टी आकार की व्यवस्था, यानी कि किस अणु का किस अणु का साइज शेप जो है वो टी शेप का है। अगर आप ओजोन को देखते हैं तो ओजोन के अंदर ओ थ्री होता है और ओ थ्री एक दूसरे से जो है वो कुछ इस तरीके से जुड़ा हुआ है, ठीक है। और इनके बीच में डबल बॉन्ड होता है और डबल बॉन्ड लगातार मूवमेंट करता है, इसलिए ओ थ्री रेजोनेंस भी शो कर रहा है। फिर बात करते हैं पानी। पानी के अंदर का फॉर्मूला क्या होता है, H two O. H two O की अगर बात करते हैं तो ऑक्सीजन इधर है बीच में, मिडिल कंपाउंड ऑक्सीजन है, और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो दोनों तरफ हाइड्रोजन लगे हैं। फिर बात करते हैं क्लोरीन ट्राइफ्लोराइड। क्लोरीन ट्राइफ्लोराइड यानी कि ए आपके पास में एक तरफ क्लोरीन है, है ना, और हम कह रहे हैं कि तीन जगह पर जो है वो ट्राइफ्लोराइड यानी कि तीन फ्लोरीन लगे हुए हैं। ओके, तो आपने कहा कि भाई तीन फ्लोरीन लगे हैं तो ये यहाँ पर ये बनाना चाह रहा है। फिर बात करते हैं सल्फर डाइऑक्साइड, और सल्फर डाइऑक्साइड SO2 होता है, तो हमने सल्फर लगाया और यहाँ पर हम लोग जो है वो बेसिकली इस तरीके से सल्फर डाइऑक्साइड बना रहे हैं। तो होप सो कि अब तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि आपका कौन सा कंपाउंड जो है वो टी शेप बना रहा है, कौन सा कंपाउंड टी शेप बना रहा है, तो शायद आपको सभी को दिख गया होगा सल्फर डाइऑक्साइड बना रहा है। अब दिमाग लगाओगे तो डेफिनेटली कर दोगे, हैं बताओ देखिए फटाफट से। भाई टी शेप की बात कर रहे हैं ना, तो इसमें तो इतना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं थी, सीधा सीधा दिख रहा है क्लोरीन ट्राइफ्लोराइड हो जाएगा। अभी स्ट्रक्चर भी बना के दिखाई कि भाई आपके पास में यहाँ पर क्लोरीन है, एक फ्लोरीन यहाँ लगा है, एक फ्लोरीन यहाँ लगा है, एक फ्लोरीन यहाँ लगा है, ठीक है। मानते हैं कि इस स्ट्रक्चर के अंदर ऑक्टेल जो होते हैं वो ग्रुप इंक्रीज हुआ है, यानी कि यहाँ पर आठ किसी के किसी भी एटम के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब ये आठ इलेक्ट्रॉन आपस में जो है रिएक्शन किसी में ज़्यादा भी हो सकते हैं आउटर शेल के अंदर, तो इसके अंदर जो है वो ज़्यादा है, है ना। अगर आपको रिएक्शन समझनी है तो आप इस तरह से समझो कि भाई क्लोरीन के अब आउटर शेल के अंदर सात इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पाँच, है ना, और हम यहाँ पर ही कर सकते हैं छः और सात, तो एक यहाँ पर बॉन्ड बना रहा है, एक यहाँ बना रहा है और एक यहाँ पर बना रहा है, तो सा, सात से तो ज़्यादा, आठ से तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन इसके आउटर शेल में हो जाते हैं, है ना। तो ये वाला भी, हाँ सोनाली फिर भी बेटा टी ही रहेगा, ठीक है ना। तो ये आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। और लिख भी रखा है भाई, सात तो इसके पास थे, तीन और ले लिए, कितने हो गए, दस हो गए ना। तो लिखा भी तो है कि फ्लोरीन ट्राइक्लोराइड जो है वो दस इलेक्ट्रॉन होते हैं, पांच इलेक्ट्रॉन जो है त्रिकोण पिरामिड के रूप में व्यवस्थित होते हैं और इस तरह से जो है वो इनकी टी शेप जो है वो बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि what do we call a process in which water is absorbed by solid colloid causing an enormous increase volume, है ना। उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें पानी जो है वो कोलाइड द्वारा एब्जॉर्ब होता है और उसके आयतन में वृद्धि होती है। अब आयतन में जो है वो वृद्धि हो रही है, अब मतलब कि आयतन का मतलब क्या हो गया, उसके वॉल्यूम में वृद्धि हो रही है। तो इम्बाइबेशन कहेंगे, डिफ्यूजन तो फैल जाना होता है ना, परमिएबिलिटी जो है वो उसके अंदर एंट्री कर लेना होता है, और इन्हेलेशन, तो हमने कहा कि बेसिकली अगर वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है तो मैं तो भाई इम्बाइबेशन यानी कि अंतः शोषण के साथ जाऊंगी, तुम किसके साथ जाओगे तुम ये बता दो भाई। आप किसी चीज़ को एब्जॉर्ब करो, परमेबिलिटी तो एब्जॉर्बेशन में नहीं आ रही है, डिफ्यूजन में तो मतलब फैलना हो गया बेटा, बाहर निकल के फैलना, तो वो डिफ्यूजन में आ ही नहीं सकता, डिफ्यूजन का मतलब प्रसार हो गया। अंतः शोषण भाई उसने एब्जॉर्ब किया तभी तो उसका आयतन इंक्रीज हुआ है। आप फिर से समझिए क्वेश्चन क्या पूछा था कि वो कौन सी प्रोसेस जिसमें एक सॉलिड कोलाइड है वो बेसिकली एब्जॉर्प्शन के साथ में जो है वो आयतन में वृद्धि कर रहा है, मतलब उसने एब्जॉर्प्शन किया है तो उस प्रोसेस को हम इम्बाइबेशन कह रहे हैं, जिसको हिंदी में अंतःशोषण कहते हैं, है ना। समझ में आया? ठीक है। तो पारगम्यता का मतलब हो गया उसको क्रॉस करना। नहीं बेटा कोई बात नहीं हर्षित, गलती होना it's not a big deal, इसमें सॉरी नहीं कहो, लेकिन करी हुई गलती एक बार क्वेश्चन पढ़ लिया फिर वापस गलती करे उसमें थोड़ा दिक्कत है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखेंगे, और ये स्टेबल प्रोसेस भी नहीं है इम्बाइबेशन, ठीक है ना। तो ये भी आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। Which among the following the metal is a hardest metal, तो भाई कौन सी जो है वो सबसे आ, कठोर धातु जो है वो होती है। तो सबसे कठोर प्लेटिनम मानोगे, सोना मानोगे, लोहा मानोगे, या फिर आप मानेंगे टंगस्टन। बट जितने भी लोग हैं, अगेन आई रिपीट, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा।
आप डिफेंस का कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो जिसके अंदर आपको साइंस पढ़ना है, आप डेफिनेटली पढ़ सकते हैं, है ना, चाहे कोई भी एग्जाम हो। इट्स नॉट अबाउट कि कोई मेंशन है कि नहीं है। एक नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, डेट इज 9034611872। इस नंबर पर आपने कॉल करना है और कॉल करके आपकी कोई भी क्वेरी है कि मैम मेरे से पढ़ाई नहीं हो रही, मैम मुझे नोट्स बनाने हैं, या फिर मुझे मेरा जो है टाइम टेबल नहीं सेट कर रहा, मैं कौन से एग्जाम की प्रिपरेशन करूँ, मैं कैसे तैयारी करूँ, इस एग्ज़ाम के बारे में मुझे नॉलेज दो कि क्या क्या प्रोसीजर रहता है, है ना, या फिर आपके कोई सिबलिंग्स हैं, आपके कोई रिलेटिव्स हैं, उनके बारे में आप लोगों को पूछना है कि नहीं उनका एग्ज़ाम हुआ है, अब उन्हें एनडीए करना है, उन्हें, अ, CDS करना है, या वट एवर जो भी, तो कोई भी डाउट है करियर काउंसलिंग से रिलेटेड गाइज ये बिल्कुल फ्री है। तो आप में से जितने भी एस्पिरेंट्स हैं इस नंबर को जितना स्प्रेड कर सकते हैं कि यार इस नंबर पे कॉल करके आप बात कर सकते हैं, अपनी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, तो आप इस नंबर पे डेफिनेटली कॉल करें। आपको एग्जाम रिलेटेड बैच चाहिए, है ना, बैच से रिलेटेड कोई डाउट है, आप डेफिनेटली कॉल करो इस नंबर पे। ओके, नेक्स्ट, कितने लोगों ने बात भी की कि नहीं की मुझे ये बताओ। हमने बोला भाई टंगस्टन में किसी प्राकृतिक जो है वो धातु की तुलना में सबसे अधिक तन्यता होती है। टंगस्टन का पता तो है आपको, पढ़ाया भी था प्रेशर वाला कॉन्सेप्ट कि एक बल्ब है और एक बल्ब के अंदर जो है वो फिलामेंट लगा हुआ है जो टंगस्टन का लगा हुआ है, क्योंकि ये बहुत स्टेबल होता है, बहुत हाई होता है, बहुत ज़्यादा जो है वो बेसिकली वायरिंग भी बना रहा है, मतलब इसका डक्टाइलिटी, डक्टिलिटी भी बहुत अच्छी है, है ना, और इसके अलावा जो है इसका स्ट्रेंथ भी जो है वो बेसिकली बहुत अच्छा है। इसका, अ, मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत हाई है जो कि है 3422 सेल्सियस, है ना, फॉरेनहाइट में लेते हैं तो डबल, जबकि, अ, 6192, और सबसे कम वाष्प दाब भी है तो बेसिकली मेल्ट भी नहीं होता है, ठीक है ना, करेक्ट। कौन सी लैंग्वेज है मीन्स व्हाट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाए कि what is the nature of pH of milk. तो मिल्क के पीएच की जो है वो नेचर क्या होती है ये आपसे पूछी जा रही है। What is the nature of pH of milk, तो पीएच की नेचर कितनी पूछी है भाई, आपको पता होना चाहिए जो मिल्क है उसके अंदर लैक्टोबैसिलस है, लैक्टिक एसिड भी है, तो बेसिकली वो एसिडिक होगा, और अगर एसिडिक है तो we all know very well कि थोड़ा बहुत अम्लीय होगा, स्लाइटली एसिडिक होगा। अब आपको ये पता होना चाहिए, है ना। हाँ वो तो मुझे भी समझ नहीं आया विद्यार्थी, तो आपने क्या बोला, ये 7 है, 8 9 10 11 12 13 14, 7 टू 14 जाते हैं तो वो बेसिक मीडियम को जो है वो इंडिकेट करता है। लेकिन जब आप पीछे की तरफ जाएंगे पीछे की तरफ लाइक कितना, six, five, four, three, two, one और ज़ीरो। इस तरफ अगर आप जाएंगे तो वो एसिडिटी यानी कि एसिड को जो है वो यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें भी आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखनी है, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपका कि डी जो है वो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, स्लाइजली जिसमें 6.5 टू 6.7 के आसपास ही रहता है, जो भी ज़्यादा भी नहीं रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is the correct increasing order of pH values of the following substances, कि कौन सा पदार्थ पीएच मान का सही बढ़ता क्रम है, ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है ना। देखो अगर आप ये सब बातें देखो अगर आप ये सब बातें पूछना चाह रहे हैं मिस्टर दीप, तो आप पहली बात तो इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा। दूसरी चीज़, अगर मुझे पर्सनली तुम पूछते हो तो मैं आपको पर्सनली एक एडवाइस देती हूँ। लाइफ में ना कोई भी एग्ज़ाम टफेस्ट और ना सिंपलेस्ट नहीं होता है। It's all depends are your nature, your mentality, है ना, your way of thinking basically. तो अगर आप किसी एग्जाम को, मैं तुम्हें कह दूंगी कि बेटा आप CAPF मत दीजिए क्योंकि वो बहुत टफ है या फिर वो बहुत टफ है, अगर मैंने तुम्हारे माइंड में ये इनपुट दे दिया कि ये इंडिविजुअल एग्जाम ना बेटा टफ है, तो आप यकीन मानिए आप उस एग्जाम को एक दिन आप उस आ, मैं कहूँगी कि पीक के साथ पढ़ेंगे कि नहीं आपको वो है कि नहीं मुझे करना है, मुझे करना है, है ना। दो महीने बाद, तीन महीने बाद आपको मेरी वो कहीं वो बात रिपीट करेगी कि यार मैम ने कहा था कि एग्ज़ाम टफ है, मुझसे तो नहीं होगा, और क्योंकि मैम भी बोल रही थी टफ है, तो मैं नहीं कहूँगी पर्सनली किसी भी एग्ज़ाम को टफ या फिर सिंपल नहीं कहेंगे। किसी भी एग्ज़ाम को टफ और सिंपल आपकी मेंटालिटी बनाती है, है ना। यूपीएससी जैसे एग्ज़ाम भी लोग फाइट करते हैं ना बेटा, बेसिक सी बात है, करते हैं ना लोग फाइट। तो आप यहाँ पे कह देंगे कि CAPF is tougher than the CDS, actually नहीं, बहुत सारे लोग CAPF फाइट करते हैं, क्लियर होते हैं, तो CDS करते हैं, क्लियर होते हैं। आप यहाँ पर जो है वो अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को मत गिराओ। जब किसी एग्जाम को आप टफ और उसके सिंपल लेवल के बिहाफ पर अगर जज कर रहे हैं तो मुझे लगता है पर्सनली कि ये गलत है, है ना। As a aspirant, as a student हमें वो सब चीज़ें बैलेंस करके ही चलनी पड़ेगी, इस माइंड सेट को चेंज करना ही पड़ेगा। अगर आप एग्ज़ाम देने से पहले ये सोच लेंगे कि हमने एक्सक्यूज़ तो पहले ही दे दिया कि अरे ये इंडिविजुअल एग्ज़ाम तो टफ है और ये इंडिविजुअल एग्ज़ाम सिंपल है, ठीक है। तो मैं बेसिकली यहाँ पर ये ना क्या कहना चाह रही हूँ कि हम खुद सेल्फ पिटी करने लगते हैं, हम सेल्फ पिटी करेंगे कि अरे नहीं ये एग्ज़ाम तो हाफ हार्ड है, मैंने ही सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। जिस दिन आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन होगा ना, उस दिन आप खुद को एक्सक्यूज़ देने लगेंगे। तो ऐसा एज अ स्टूडेंट हमें करना ही नहीं है, हमें सोचना ही नहीं है। हमें इतना पता है कि मुझे किस साइड डायरेक्शन में जाना है, मेरा कौन सा आ, मैं मेरा गोल क्या है। अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कितना टफ है कितना सिंपल है, अगर आपका गोल, आपका एम आपको पता है तो कोई फिर मैटर ही नहीं करता कि आपका जो पाथ है वो टफ होता है कि सिंपल होता है। आपको सिर्फ आपका अचीवमेंट, आपको आपका गोल दिखना चाहिए। आपको लग रहा होगा कि मैम यहाँ से कहना बहुत आसान होता है, आई एग्री कि यहाँ से कहना बहुत आसान होता है, लेकिन हम भी ना, आ, आप ही की उस, उस फेज से निकले हैं, है ना। हाँ मोनू डेफिनेटली, पर आप एक बात बताओ कि जिस जगह मैं खड़ी हूँ उस जगह मैं नहीं स्टूडेंट्स को ये कह सकती कि नहीं नहीं बेटा ये तो टफ है। गॉट इट? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। क्या कहा जा रहा है कि which of the following is the pH, तो पीएच वैल्यू की बात करते हैं। Gastric juice, milk of magnesia. अब मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है वो आपका पहले आपको ये पता होना चाहिए, कहाँ गया, अरे देखो अगर मैं बात करती हूँ मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की, तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया तो बेसिक नेचर का होगा, प्योर वाटर न्यूट्रल नेचर का होगा। अब यहाँ पर साइट्रिक जूस है और गैस्ट्रिक जूस है, तो सबसे जो होगा, जो आपके, अ, जो है अगर आप ऑर्डर में देखते हैं तो गैस्ट्रिक जूस जो होगा वो सबसे लो होगा, फिर आपका साइट्रिक जूस होगा क्योंकि वो बाहर ऑब्टेन कर रहे हैं, फिर आपका प्योर आएगा, मतलब ये ये, ये जो है वो थोड़ा ज़्यादा एसिडिक, फिर ये नॉर्मल एसिड, फिर उसके बाद में ये न्यूट्रल, और फिर उसके बाद में आया ये, अ, व्हाट वी कैन से, फिर उसके बाद में आया ये, अ, क्या बोलते हैं बेसिक इन नेचर, है ना। तो हमने यहाँ पर कहा, ठीक है, हमने यहाँ पर कहा कि बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। गॉट इट? ठीक है, ऐसा भी नहीं है, लाइफ में और भी बहुत सारे एग्जाम्स है, अ, सोनाली जो एक्चुअली में बहुत टफ हैं, पर हमें उनको मेंशन आउट करना ही नहीं है। एज ए स्टूडेंट ऐसा कर ही नहीं, करना ही है नहीं है हमें। देखो गैस्ट्रिक जूस जो है वो, अ, सॉलिड, अ, जो है एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड है पर कंपैरेटिवली कम। प्योर में फिर जीरो आ गया क्योंकि हम माइनस, हम, हम बेस से फिर एसिड की तरफ जा रहे हैं, अ, एसिड से बेस की तरफ जा रहे हैं, है ना। तो दैट इज द थिंग। चलिए भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से पीएच स्केल होती है जिसके अंदर सात, इधर जी-, एक से लेकर, अ, छः होते हैं, देन उसके बाद में आपका बेसिक आता है। तो ये पीएच स्केल से हम मेजर करते हैं, ठीक है। बड़ा ही प्यारा सा प्रश्न है, इस प्रश्न का आंसर आप लोग देंगे। यहाँ पर एक वर्ड बोला है aromatic hydrocarbon. What is the difference between aromatic and aliphatic hydrocarbon, ठीक है ना। अगर हम हमारी लाइफ में ये कहने लगेंगे ना बेटा कि हमारी लाइफ बड़ी टफ है, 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 आप लिटरली यकीन मानिए आपको आपको अपनी ज़िंदगी इतनी टफ लगने लगेगी ना कि आपको, आप सर्वाइव भी नहीं कर पाएंगे, है ना। और जब कोई पर्सन ये कहता है ना कि अरे भाई कर लेंगे, देख लेंगे, हो जाएगा, सभी क्या करते हैं हम भी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, कई लोग ऐसे होते हैं बड़े कूल और उनकी लाइफ ना बड़ी स्मूथ चल रही होती है। तो एक्स्ट्रा प्रेशर लेना ही नहीं है, हमारी जितनी एफिशिएंसी है उससे हम काम करेंगे, उससे हम पढ़ेंगे और हम लोग हमारे गोल को अचीव करेंगे। मैं बस ये कहना चाहती हूँ। ओके, चलो अब ज़्यादा नहीं सोचना। एरोमेटिक, एरोमेटिक वो कंपाउंड्स होते हैं जो बेसिकली, अ, जो है वो कैसे होते हैं, साइक्लिक नेचर के होते हैं। इनके अंदर एक ना स्पेशल एक बहुत प्यारी सी फ्रेगनेंस आती है, जबकि जो एलिफेटिक होते हैं वो स्ट्रेट लाइन कंपाउंड्स होते हैं, जो सीधी लाइन में होते हैं, है ना, उसकी चेन नहीं, उसकी चेन जो है स्ट्रेट होती है, और एली-, एरोमेटिक जो होते हैं वो, अ, साइक्लिक होते हैं, यानी कि चक्रीय संरचना के होते हैं। अब पूछा है कि इनके बारे में क्या है, इनके अंदर बिल्कुल बहुत सही बात है कि इनको जो है इनके अंदर बहुत अच्छे से स्मेल आती है, इन, इन सभी के अंदर, तो जितने भी स्प्रे वगैरह होते हैं इसके अंदर ये, ये सारी चीज़ें जो है वो मेंशन्ड होती हैं, है ना। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि इन्हें जो है वो एरेंस कहा जाता है, आ, पानी में मिश्रणीय होते हैं। पहली बात तो सुगंधित हाइड्रोकार्बन पानी में मिश्रणीय होते हैं, पानी में स्मेल आती है, लेकिन ये कह देना है ना। आ, मिस्टर गणेश, मैं आपको बता देती हूँ कि आप इस इन, इन क्वेश्चंस के लिए आपके जितने भी डाउट्स हैं एग्जाम को रिलेटेड, ये जो नंबर दे रखा है ना स्क्रीन पर nine zero three four six double one eight seven two, इस पर कॉल करके सारी इन्फॉर्मेशन ले लो, है ना। ये फॉर्म का नोटिफिकेशन क्या क्राइटेरिया दिया है, तो एक बार आप कॉल कर लेंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, आप डेफिनेटली आपको जो है वो पता दिया जाएगा, ठीक है ना। मैं कौन सी लाइन बोलती थी ऐसी, मुझे तो याद ही नहीं आ रहा भाई। तो गणेश इस नंबर पे कॉल कर लेना, हमारी टीम आपसे कंसल्ट कर लेंगी और प्रॉपर जो है काउंट करके बता देंगे कि क्या जो भी है, ठीक है ना। ओके, इस नंबर पे कॉल कर लो, अभी भी आपसे से कांटेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पर क्या कहा भाई, तो इसमें लिखा है कि भाई पानी के अंदर वो नॉन पोलर होते हैं ना, पहली चीज़ तो ये, तो इन्हें अरेंस कहा जाता है। ये बात जो है वो यहाँ पर जो है वो सही है कि हाइड्रोकार्बन बेसिकली नॉन पोलर्ड होते हैं और एक विशिष्ट सुगंध वाले रंगहीन तरल या ठोस होते हैं। सुगंधित हाइड्रोकार्बन पानी के साथ अमिश्रणीय होती है, लेकिन वहां पर लिखा था कि पानी के साथ मिश्रणीय होते हैं, ठीक है। तो ये वाली बात यहाँ पर नहीं होगी। राक्षक आप डेफिनेटली सेशन ले सकते हैं, आप डेफिनेटली ले सकते हैं, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे, आप डेफिनेटली ये सेशन ले सकते हैं। अरे आपको मैं बता दूं कि ये जो आकाश वर्मा है ये मेरी पुरानी स्टूडेंट रही हैं। अब यहाँ पर ना मतलब मुझे भी इसने याद दिला दिया। अब 2024 के बारे में बात करती हूँ। uh, मैं पर्सनली बिलीव करती हूँ, इमेजिनेशन में मैं पर्सनली बिलीव करती हूँ, uh, हम कौन सी वाइब हमारे लिए निकालते हैं ना। अगर आप 2024 को देखोगे तो बहुत ही मिरेकल नंबर है, है ना। इसने मुझे फिर से याद दिला दिया। अगर आप दो और दो को ऐड करते हैं तो वैसे चार हो रहे हैं, है ना। तो बेसिकली अगर आप देखेंगे तो चार और चार वैसे आठ हो रहे हैं, तो बड़ा ही सम नंबर है ये, है ना। और आप लिटरली मानिए ये ईयर जितना पॉजिटिविटी के लिए अच्छा है उतना ही नेगेटिविटी के लिए भी अच्छा है। इस ईयर में दोनों ही चीज़ें, अगर कोई अपने बारे में बहुत, अगर कोई लिटरली मेहनत कर रहा है ना इस साल में, मैं यकीन मान के कह रही हूँ कि दिसंबर तक तुम्हें रिजल्ट मिल जाएगा अगर तुम इतने पॉजिटिव हो, पूरे ईयर पॉजिटिव रहते हो। और ये ईयर ऐसा भी है कि तुम जितना नेगेटिव सोचोगे या जितना नेगेटिव देखोगे, फील करोगे, उतना ही आपको डिस्ट्रॉय भी कर सकता है। तो मैं पर्सनली कह रही हूँ कि फ़ायदा उठाओ इस नंबर का, इस ईयर का, ये दिसंबर तक तुम्हें रिजल्ट देगा। लिख कर रख लो मेरी आज ये बात। तुम अपने बारे में जितना, अब ऐसा भी नहीं है कि सपने ही सोच रहे हैं सिर्फ रात दिन, मेहनत तो करनी पड़ेगी, है ना, लेकिन आप पॉजिटिव अगर वाइब निकालते हो आपको कम मेहनत में ज़्यादा आउटपुट मिलेगा। टू बी वेरी फ्रैंक, आप करके देखिए, पॉजिटिव रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खैर अभी पढ़ लेते हैं। तो हमने कहा कि जितने भी एरोमेटिक्स होते हैं वो बेसिकली पानी के साथ मिक्स नहीं होते हैं, है ना, और इन्हें एरेन्स कहते हैं। ये आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पर जो ध्यान रखनी है वो ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर ज़रूर से कर दिया करो। तीन बजे ये सेशन होता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहे हैं Tiwari, okay Srishti, okay. Next question है कि कौन सी अधातु सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक है। पहली बात तो नॉन मेटल पूछी और पूरी पीरियाडिक टेबल के अंदर सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, फ्लोरीन है। पूरी पीरियाडिक टेबल के अंदर सबसे नेगेटिव कौन है, फ्लोरीन है, है ना। और पॉजिटिविटी की बात करते तो क्लोरीन हो जाता है ना, ऑक्सीजन नेगेटिव है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, है ना, माइनस वन, माइनस टू और माइनस थ्री, ये तीन ऐसी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव मेटल्स एलिमेंट्स हैं जो कि नेगेटिव, जो कि नॉन मेटल्स भी है और इनके साथ एक स्पेशल बॉन्ड शेयर करता है हाइड्रोजन। और हाइड्रोजन का ये जो स्पेशल बॉन्ड है ना, ये स्पेशल बॉन्ड जो हाइड्रोजन इसके साथ शेयर कर रहा है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड भी बनाता है, ठीक है। कट कर दिया कॉल, रुको रुको रुको, अभी क्लास के बाद में आ, जैसे अभी चार बजे क्लास कंप्लीट होगा ना, तुम चार बज के पाँच मिनट पे कॉल करना, मैं डेफिनेटली उनको कॉल करके बोलती हूँ कि ये क्या बात हुई है ना। गणेश ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं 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 अभी तुम चार बज के पाँच मिनट पे कॉल कर लेना, मैं उनको मैसेज कर दूंगी, है ना, कोई दिक्कत नहीं तुम्हारी, ऐसा हो ही नहीं सकता, कोई मीटिंग होगी तभी कट हुआ होगा, अदरवाइज नहीं, है ना। कॉल कर लेना, मैं डेफिनेटली, तुम तुम डेफिनेटली कॉल कर लेना, चार बज के पाँच मिनट बाद में डेफिनेटली कॉल कर लेना, तुम्हारा कॉल अटेंड हो जाएगा, तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नहीं होता तो कल मुझे कॉल आके बताना, ये नंबर पे आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है ना। तो कोई भी हो, किसी ने कॉल किया आज तक इस नंबर पे, अपनी प्रॉब्लम सॉल्व की, बात की, बताओ देखिए फटाफट से। हमने कहा कि फ्लोरीन यहाँ पर हो जाएगा, इस चीज़ का भी आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु अन्य धातुओं के साथ मिश्रण बनाती है। यहाँ पर लेड लिखा है, लेड का मतलब क्या है? टिन, जो फिर लेड आप सीसा की बात कर रहे हैं, टिन है जो है क्या बोलते हैं लेड, लेड मतलब पीबी सीसा, टिन है, जिंक है, मरक्यूरी। तो आपसे बोला कि धातुओं के साथ में जो है वो रिएक्शन करती हैं, अमलगम बनाती हैं। क्या बनाती है? अमलगम। अमलगम हर मेटल के साथ रिएक्शन करता है और ये अमलगम कौन बनाता है? आपका मरक्यूरी बनाता है। कौन बनाता है? मरक्यूरी, यानी कि डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बस एक आयरन के साथ नहीं बनाती हैं, बाकी सबके साथ बनाती हैं, है ना। और इसीलिए आपको याद रखना है कि आपके प्लेन्स वगैरह, एयर प्लेन्स के अंदर ना मर्क्यूरी लेना जाना अलाउड ही नहीं है, ठीक है। हाँ गणेश, आप एक काम कीजिएगा, अभी मैं क्लास के बाद में उन्हें कॉल करती हूँ, अगर शायद वो मीटिंग में होंगे इसलिए अटेंड नहीं किया होगा, बट फिर भी टीम ट्वेंटी फोर सेवन आपके लिए है। आप डेफिनेटली सभी लोग कॉल करके अपनी तमाम सारी परेशानियों को जो है वो पूछ सकते हैं, अपनी कोई भी चीज़ हो उस पर बिल्कुल नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। पेट्रोलियम को निम्नलिखित में से किस वर्ग में वर्गीकृत किया गया? पेट्रोलियम डेफिनेटली उसके अंदर हाइड्रोजन और कार्बन के अलावा कुछ नहीं है, इसलिए इसे हाइड्रोकार्बन के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? हाइड्रोकार्बन के नाम से जाना जाता है। तो हमने कहा कि भाई क्या हो जाएगा, बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाइड्रोकार्बन हम लोग इसे कहते हैं। अगली बात कर रहे हैं कि जीव विज्ञान की कौन सी ऐसी शाखा है जिसमें पेड़ों, झाड़ियों, लताओं, बारहमासी लकड़ी और खेती और अध्ययन के बारे में बात की जाती है। Which which of the following the branch of biology deals with the cultivation, the management study of the individual tree, shrub, vines and other the the perennial woody uh, plants। तो इसको हम लोग जो है हॉर्टिकल्चर कहते हैं, या फिर हम इसको जो है वो आपका एग्री फॉरेस्ट्री कहते हैं, या फिर हम इसे जो है फॉरेस्ट्री कहते हैं, या फिर हम इसे ऑर्बिकल्चर के नाम से जानते हैं। तो जब इसमें इतनी सारी चीज़ों के बारे में बात हो रही हो ना, तो इसको हम ऑर्बिकल्चर के नाम से जानते हैं, ये आप लोग यहाँ पे ध्यान रखेंगे, है ना। किसके बारे में? ऑर्बिकल्चर, जहाँ पर इन श्रुब के बारे में ट्रीज हो गई, वाइन्स हो गई और अदर चीज़ें हैं, ऑर्बिकल्चर हम लोग इसे कहते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। CAPF की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, CDS की तैयारी कर रहे हो, सी एफ AFCAT की तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम एनडीए की तैयारी कर रहे हो, साइंस जिसमें आती हैं, आप डेफिनेटली ये सेशन ले सकते हैं। हर टाइप के पीवाईक्यूज मैं यहाँ पर मेंशन आउट करती हूँ, ठीक है। हर दिन ये सेशन होता है तीन बजे, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। कौन कौन से बैचेस हैं मैं वो भी आप लोगों को बताऊंगी अभी। तो which of the following the statements about the theory are true. तो कोशिका सिद्धांत के बारे में कि कोशिका सिद्धांत कवक पर लागू नहीं होता, कैसे नहीं होता? कोशिका सिद्धांत वायरस पर लागू नहीं होता। क्यों नहीं होता वायरस पर? क्योंकि वायरस के पास में ना प्रोटोप्लाज्म है ना साइटोप्लाज्म है। वायरस के साथ पास में जो है वो ना वो सेल है, ना वो नॉन लिविंग सेल है, ना वो नॉन लिविंग सेल है, ना वो सजीव की तरह बिहेव कर रहा है, ना वो निर्जीव की तरह बिहेव कर रहा है। इसीलिए वायरस पर जो है वो कभी भी आपका सेल थियरी लागू होता ही नहीं है। जो सेल थियरी है जो आपके स्लाइडन और स्वान ने दिया था वो आपका वायरस पर लागू ही नहीं होता है। फिर कहा जा रहा है कि which of the following can be done the cultivation of the plant virus. तो कौन सा जो है वो पादप विषाणु की खेती में निम्नलिखित में किया जाता है, तो ये आपसे पूछा जा रहा है। वेरी गुड।
चलिए तो बताएंगे ये टिश्यू कल्चर में होगा, पृथक कोशिकाओं में होगा। और जितने भी एस्पिरेंट्स हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे बच्चे तो नए भी हैं चैनल पर, वो चैनल को सब्सक्राइब आज डेफिनेटली करेंगे। और कितनी बजे आना है, कल से तीन बजे आना है, डेफिनेटली आना है आप लोगों ने, इसका थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंटली, है ना। और आप विषाणुओं की खेती के अंदर बात कर रहे हैं, यानी कि आप कल्टीवेशन करेंगे किसी डिजीज़ को लेकर वायरस के साथ में, तो आप यहाँ पर जो है वो किसी भी तरह से जो है वो कल्टीवेशन कर सकते हैं, चाहे वो पूरा प्लांट कल्टीवेट करना हो, चाहे वो कोई स्पेसिफिक सेल करनी हो, चाहे कोई टिश्यू करना हो, है ना। तो आप सब तरीके से जो है वो ऐसा कर सकते हैं। बैचेस के बारे में गणेश जी चार बज के पाँच मिनट के बाद में कॉल कर लेना, मैं उनसे बात कर लूँगी। इसके अलावा आप अड्डा 24/7 का मोबाइल एप्लीकेशन अपने फ़ोन के जब प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं, तो अभी जो है देखो नवरात्रा जो है वो आखिरी दिन चल रहा है ना, तो नवरात्रा की स्पेशल सेल निकली हुई है और ये जो है वो आपका जो है बहुत भारी डिस्काउंट आपको देखने को मिल रहा है। अगर कोई एनरोल करता है ऑल कोर्सेज के लिस्ट में जाकर, अगर आप जो है वो यूपीएससी नहीं, आप लोगों को जाना है डिफेंस के अंदर, डिफेंस में मानो CAPF सब पे डबल वैलिडिटी और चल रही है और आपको फुल जो है वो क्या मिलेगा, डबल वैलिडिटी के साथ में आप लोगों को डिस्काउंट भी देखने को मिलता है। तो आप इनमें से कोई भी बैच ले सकते हैं अगर आप CAPF की तैयारी कर रहे हैं, CDS की तैयारी कर रहे हैं, और इन बैचेस के बारे में अगर आपको नॉलेज लेनी है, कोई भी बैच ले लिया, या ना माना कि आपने CDS की तैयारी कर रहे हैं, आपके पास में काफ़ी सारे बैचेस हैं, है ना। डिफेंस मैं कहती हूँ मेगा पैक ज़रूर लें अगर किसी को बैच लेना है तो, क्योंकि इस बैच के अंदर आप लोगों को CDS, AFCAT हो गया, CAPF हो गया, इन सभी एग्जाम की जो है वो प्रिपरेशन होती है। आपको करना कुछ नहीं, आपने मेरी पीपीटी पे देखा होगा Y six nine eight code लगाना है। आपने जैसे ही Y six nine eight code लगाया और अप्लाई किया तो आपको भाई डबल वैलिडिटी के साथ में ये बैच मिलता है, दो साल की वैलिडिटी में। कोड कौन सा लगाना है, वाई सिक्स नाइन एट, ये बैच पड़ेगा बत्तीस सौ का। अब सोचो दो साल के अंदर आप लोगों को कोई नया बैच नहीं खरीदना, CAPF का, आर पी, CAPF का, CDS का, AFCAT का, जितने दो साल में नए बैच आएंगे वो सारे आपके टेस्ट सीरीज मिल रही है, मॉक टेस्ट मिल रही है, ई बुक्स मिल रही हैं। चैनल को सब्सक्राइब किया कि नहीं किया, और अगर कोई भी नॉलेज चाहिए इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, that is nine zero three four six double one eight seven two, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। हर प्रॉब्लम का समाधान आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो that is the all things, hope so guys, hope so you will understand and session को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। कल तीन बजे मिलेंगे सारे बच्चे इस वादे के साथ कि हम कल तीन बजे आएंगे, है ना। Good luck, till then see you, take care, do like, share, comment and subscribe this channel. Thank you so much.